सर आजकर जो आपके स्कूल के बारे में और मैटम के बारे के जो भी इस टेम के खबर चल लेगी है उसके सर आप क्या बोलना चाहिए उसके कुछ प्रिंट मीडिया ने तो तीन चार दिन निकाला है उन्होंने स्कूल का नाम गोपनी रखा है लेकिन अभी तो सब खुल गया ह स्कूल का नाम से इंटर लोईश्यो साइज स्कूल है मैं यहां का प्रिंसिपल हूँ फादर वाल्टर डी सिल्वा मैं जुलाई एक जुलाई दोजार उन्नीस में आया था लगबग अभी साड़े चार साल हो गए है यस इस बात पर मैं यह क्या ना चाहता हूँ जिन मैडम पर आरोप लगाया है उनकी नियुक्ति 2005 में हुई थी तो अभी तक वह 18 साल यहां पर पड़ा चुकी है ठीक है 18 साल चल रहा है इन 18 सालों में सिर्फ उनकी तारिफ उनकी सरहाना छोड़कर ना बच्चों से ना पेरिंट से कोई शिकायत नहीं आई है और बीते सड़चार वर्षों से मेरा भी अन्वव यही है कि यह वो एक बहुत अच्छी ठीचर है नेचर में हो आपस में अपने साहिलियों से अपने सापाटियों से हो कुलेक से हो बच्चों से हो बच्चों को अपने बेटों के समान देखती हैं प्यार करती हैं संबोधन करती हैं पढ़ाती हैं हर समय बच्चों की अगर तैयारी अदूरी है जादा मेहनत करके उनसे पूछ पूछ के वो पूरा तैयारी करा देते हैं ताकि बच्चे अवल निकले तो ये जो आरोप लगाया जा रहा है मेरे इसाब से मेरा अपनी इसाब से ये बेबुनियाद है ये मनगडंत कहानी है देखिए उनको तो आरोपित किया ही गया है ठीक है और जबरन विद्यालाई को भी लपेटने के लिए दन्मार्णतरन का लगाया गया है और प्रिंट मेडिया ने भी कई चीज़े निकाली हैं मैं यहाँ पर सब कुछ क्लियर करना चाहता हूँ ये विद्यालाई बीते 75 साल से चल रहा है 1948 का ये स्थापित हुआ है इस साल हम लोग अमृत महसो मना रहे हैं बीते साल हम लोग ने भारत देश का मनाया इस साल हम लोग अपने विद्यालाई का अमृत महसो मना रहे हैं और इस वकत हम लोग ने डेट भी तई की है नौ नौंवर को हम लोग अमरस्व मना रहे हैं और इसमें यह कहना चाहता हूँ कि हमारे आदरनी प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि हम लोग विश्व गुरु है Never жalद के सामने भारत देश ने अपना नाम रोशन किया है यह बहुत अच्छी बात है, पुरे विश्य में हमारा नाम चमक रहा है, तो उसमें हमारी संस्ता का भी छोटा सा योगदान है, हमारे संस्ता से निकले वे चात्र, भूत पुरुचात्र, वो माइक्रोसॉफ्ट में है, वो नासा में है, वो डियाडिवो में है, रेलवे के च सेक्रेटरी 2022 में हमारे भूत पूर्व चात्र रिटायर होकर निकले हैं उन्हीं को हम लोगों ने वास्तों में इस बार चीफ गेस्ट बना की बुलाया था तो ऐसे सब जगापे विश्वर में चाय हुए हैं इन 75 वर्षों में अभी तक कभी भी ऐसी बात नहीं आई है इन 75 वर्षों में हम लोगों ने नाम कमाया है छोड़कर कहीं पर किसी ने उंगली तक नहीं उठाई है दूसरी बात मैं आपको कहूं इस वर्ष मेरे पास 1970 बच्चे हैं 80 स्टाफ हैं कुल मिला के 2030 हो गए तो 2030 में मैं यहां पे पेरेंट्स को लाना ही नहीं चाहता हूं संक्या और बढ़ जाएगी 2030 में यही एक बच्चा मिला वो भी मैं यही एक बच्चा मिला और कोई नहीं मिला तीसरी बात इसमें यह कहा गया है कि मैं उनको चर्च में ले जाती थी चर्च केबल संडे को खुलता है स्कूल के टाइम में खुलता ही नहीं है और च्छावी रहाती है चर्च के इंचार्ज फादर के पास तो मैम चर्च कैसे ले जाएंगे मैम चर्च कैसे ले जाएंगे चौती बात कही गई यह है कि मैम उसको अलग से ले जाती थी उससे बात करती थी लड़का उनके पीट पीछे चिपता था उसको पीट पीछे चिपने की जरुद क्या थी क्या उसको कैमरे से डर था यदि उसको कैमरे से डर था पीछ के पीछे चिपता था तो पुलीस आने दीजिए हमारे कैमरा कंगाल न दीजिए ना कैमरा कंगाल न द जीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा चौती भाद ये बताया गया है कि उसकी चोटी ये शिका काटी गई है ठीक है वो अब हमारे स्कूल के क्यामपस में अब मैम ने कटवाया है एक एटेंडेंस के हिसाब से बच्चों के एटेंडेंस रेकॉर्ड के हिसाब से 30 तारिक आकरी हाफ ये ली पेपर था 30 तारिक तक उसका एटेंडेंस देखा गया है 30 के बाद उसका एटेंडेंस नहीं है गौर करनी के बात है जान दिजेगा गौर करनी के बात है उनके पिता बच्चे के पिता अखिले अखिले शुकला ने पुलीस में कंप्लेइन किया है 2 अक्तोबर को और उनका बच्चा 1 अक्तोबर से स्कूल आया ही नहीं है जो भी बाते हुए हैं हम तीनों के बीच में हुई है और कैमरा भी था ओफिस में कैमरा है कैमरा भी है हम तीनों के बीच में हुई है ना मैं उससे पहले मिला हूँ ना उसके बाद में मिला हूँ तो यह कैसे हो सकता है कि मैंने उसको बला कर पूछा कि मैं हम जो पढ़ा रही है सब ठीक पढ़ा रही है ना जो आरोप लगाए गए है मेरा यही है मैं किसी पर आरोप नहीं लगाना चाहता हूँ ना पेरेंट पर ना बच्चे पर बच्चे पर तो बिलकुल नहीं कियोंकि हो हमारा बच्चा है अभी भी हो हमारा बच्छा है हमारे विद्याले का चात्र है ना मीडिया पर ना किसे संगटन पर किसी पर मेरा कोई आरोप नहीं है मैं केवल अपने विद्याले अपने बच्चे चात्र चात्र हैं जो यहां पढ़ते हैं अपने स्टाफ इनके डिफेंस के लिए ये मैं प्रेस जो भी है रिपोर्ट दे रहा हूँ मुझे किसी की प्रती कोई दोश या आरोप नहीं लगाना है सर आपके चैनल के माध्यम से मैं कम से कम पूरे नगरवासियों को और आपका चैनल और यूपी स्टेट रास्टै स्टार पर है तो सब को यह संदेश देना चाहता हूँ यह जो आरोप लगाया जा रहा है चाए हमारे टीचर के प्रती हो चाए विद्ध्य लएगे के प्रती हो विद्यालाई तो कहीं पर दोशी नहीं है टीचर ने इंटरनेट में को चाट किया है उसमें भी दोश नहीं है मेरे divers क्योंकि ना उन्होंने वहां पर अपनी ID में उनका असली नाम दिया है क्योंकि विद्यालाई में हम उसको कुछ और नाम से जानते हैं Instagram में उन्होंने ID नेम और कुछ रखा है जो विद्यालाई कैमपस में कोई नहीं जानता है ना उन्होंने वहाँ पर अपनी DP अपनी असली DP दी है ना वहाँ पर कुछ age दिखाया गया है ना age है ना gender है ना DP है ना विद्यालाई record में जो name है वो है तो इसलिए हमारे लिए या किसी के लिए भी ये दो अलग अलग हो गए तो मैम ने चार्ट किया होगा क्या क्या है क्या नहीं क्या है या ये पुलिस चान्बिन कर रही है लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ आपके चनल के माद्यम से ये कहना चाहता हूँ टीचर और विद्यालाई पूर्ण रूप से निर्दोश है जो भी आरोप लगाए गए हैं वे बे बुनियाद है निरादार है बस्तु तैंक यू